Hello friends, welcome to my channel Maithili Jayati. आज मैं आपके साथ पत्ता गोभी या Cabbage Manchurian की recipe शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने 700 ग्राम पत्ता गोभी लिया है और इसको अच्छे से धो के, साफ़ करके, पोंछ के बारीक काट लिया है और काटने के बाद मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया है। नमक डाल के मैं पत्ता गोभी और नमक को अच्छे से मिक्स करूँगी और इसको कवर करके 15 से 20 मिनट छोड़ दूँगी। 15 से 20 मिनट छोड़ने के बाद हमारा पत्ता गोभी का जो क्वांटिटी है वो कम हो जाएगा और ये खूब सारा वाटर रिलीज़ कर लेगा। ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है Cabbage Manchurian बनाने में। 15 से 20 मिनट के बाद देखो आप कैबेज की क्वांटिटी कितनी कम हो गई है, तो इसको मैं हाथों से अच्छे से मसलूँगी जिससे जो इसमें पानी है वो निकल जाएगा, जितना एक्स्ट्रा पानी है वो इससे रिलीज़ हो जाएगा। आप देखो पत्ता गोभी से पानी निकल रहा है। आप इसको अच्छे से निचोड़ लेना और एकदम ड्राई कर देना। इससे आपका मंचूरियन बॉल बहुत ही अच्छा बनता है। पानी को मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज काटा है मैंने बारीक और इसमें ऐड कर दिया है और थोड़ा सा प्याज मैंने ग्रेवी बनाने के लिए साइड रख लिया है। ये दो हरी मिर्च है जिसको मैंने जिसको मैंने इसमें ऐड कर लिया है। आठ से दस कलियाँ लहसुन की थी जिसको मैंने बारीक काट के इसमें ऐड कर दिया है। फिर मैंने एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च काटा था जिसमें मैंने थ्री फोर्थ इसमें ऐड कर दिया है, वन फोर्थ मैंने ग्रेवी के लिए रख दिया है। उसके बाद मैंने इसमें दो बड़े चम्मच लहसुन के और अदरक के पेस्ट को ऐड किया है। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया है क्योंकि ऑलरेडी कैबेज में नमक था। उसके बाद मैंने इसमें दो टीस्पून सोया सॉस ऐड किया है। आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हो। एक टीस्पून मैंने विनेगर सिरका का ऐड किया है। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच टोमेटो केचप ऐड किया है और एक चम्मच ही मैंने इसमें रेड चिली सॉस ऐड किया है। उसके बाद मैंने इसमें एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है और एक टीस्पून ही मैंने इसमें ब्लैक पेपर ऐड किया है, कुटी हुई काली मिर्च। इन सब चीज़ों को डाल के मैं अब कैबेज के साथ इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। कैबेज को मैं मसल मसल के मिक्स करूँगी, इससे आपके कैबेज के जो मंचूरियन बॉल्स बनते हैं वो काफ़ी यमी बनते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। एक से दो मिनट मैं इसको मसल मसल के मिक्स करूँगी, तो अगर कैबेज को अगर वाटर रिलीज़ करना होगा तो इस टाइम पे वो रिलीज़ कर देगा। उसके बाद मैंने इसमें आठ चम्मच मैदा का ऐड किया है। आप कॉर्नफ्लोर पाउडर या अरारोट पाउडर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने इसमें मैदा ऐड किया है।
उसके बाद इसमें मैं कोई पानी नहीं ऐड करें, करूँगी और मैदा और कैबेज का जो ये मिक्सचर है इसको मसल मसल के मिक्स करूँगी। कैबेज जो है सो थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेगा तो मैदा इसमें ऑटोमेटिकली अच्छे अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आप जो ये मिक्स करोगे तो आपको इसको थोड़ा सा स्टिकी रखना है। इससे आपके मंचूरियन बॉल्स काफ़ी अच्छे बनते हैं और जब आप ग्रेवी में उन बॉल्स को डालोगे तो वो पूरा अंदर तक उसके अंदर ग्रेवी घुस जाता है। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है और उसको अच्छे से मिक्स अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं अपने हाथों को ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस करूँगी और मंचूरियन बॉल्स बना के एक प्लेट में रख दूँगी। वन बाय वन करके मैं सारे मंचूरियन बॉल्स बना लूँगी। अब एक कढ़ाई लूँगी और उसमें कुकिंग ऑयल डालूँगी। कुकिंग ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो Manchurian balls one by one करके उसमें ऐड कर दूँगी और मीडियम फ्लेम पे इसको उलट पुलट के अच्छे से फ्राई कर लूँगी। एक चीज़ का आप ध्यान रखना, जब मंचूरियन बॉल्स पे हल्का सा क्रस्ट आ जाएगा तभी आप इनको फ्लिप करना, पलटना। पहले फ्लिप या पलटना नहीं, अदरवाइज़ आपके मंचूरियन बॉल्स टूट जाते हैं। गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई करना और उसके बाद इनको एक प्लेट में मैं निकाल लूँगी। और इस तरह मैं सारे मंचूरियन बॉल्स फ्राई कर लूँगी और एक प्लेट में ठंडा होने के लिए रख दूँगी। मंचूरियन बॉल्स हमारे सारे फ्राई हो गए हैं। अब ग्रेवी लगाने की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें दो चम्मच कुकिंग ऑयल डाला है। कुकिंग ऑयल जब गर्म हो गया है तो इसमें मैंने एक हरी मिर्च काट के डाल दिया है। फिर मैंने इसमें दो तीन लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी हैं। उसके बाद मैंने इसमें शिमला मिर्च ऐड किया है। फिर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया और इनको लो फ्लेम पे अच्छे से मैं फ्राई करूँगी। जब तक मैं इन सब्जियों को फ्राई करूँगी, स्टर फ्राई करूँगी, तो साइड में मैं स्लरी तैयार कर लूँगी। फिर इसमें मैंने एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया है। अब स्लरी बनाने के लिए मैंने चार चम्मच मैदा का लिया है। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और विस्कर के हेल्प से इसे अच्छे से विस्क कर लूँगी। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि स्लरी में बिल्कुल भी गांठ ना हो, बिल्कुल इस तरह से आपको स्लरी बनाना है। एक से दो मिनट आप इसको हिलाना। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी और पानी ऐड कर ली है और इसको थोड़ा सा थिन बनाया है। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है। एक चम्मच मैंने इसमें सोया सॉस ऐड किया है। एक टीस्पून मैंने इसमें विनेगर का ऐड किया है। फिर मैंने इसमें दो teaspoon red chilli sauce add किया है और एक टीस्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर का ऐड किया है। इन सबको डाल के मैं विस्कर के हेल्प से इसे अच्छे से विस्क कर लूँगी। उसके बाद मैंने इसमें एक चुटकी, एक पिंच फूड कलर ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो या मिस भी कर सकते हो, लेकिन मैंने आ, मैंने Street Style Cabbage Manchurian बनाया है तो उसमें ये डालना थोड़ा सा मस्ट हो जाता है। सब्जियाँ हमारी बिल्कुल अच्छे से सौटे हो गई थी, फ्राई हो गई थी, तो उसमें मैंने ये सॉल्यूशन डाल दिया है और थोड़ी सी लास्ट में मैंने इसमें कूटी हुई लाल मिर्च ऐड की है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे ये अच्छे से जब बॉयल होने लगा है तो इसमें मैंने सारे मंचूरियन बॉल्स को ऐड कर दिया है और हाई फ्लेम पे इसको एक से दो मिनट अच्छे से बॉयल किया है। इससे क्या होता है कि मंचूरियन बॉल में ग्रेवी अच्छे से घुस जाती है और आपका मंचूरियन बॉल जब आप खाओगे तो आपको उसके अंदर सॉस का और अदरक लहसुन का अच्छा सा टेस्ट आएगा। दो से तीन मिनट बॉयल होने के बाद हमारे मंचूरियन बॉल्स बिल्कुल रेडी हो गए हैं। Cabbage Manchurian balls street style cabbage Manchurian balls बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो मैं इनको सर्विंग के लिए एक बाउल में निकाल लूँगी और गर्मा गर्म इसको सर्व कर दूँगी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और ये बहुत ही ईजिली बन जाता है। आप इसको फ्राइड राइस के साथ या फिर नूडल्स के साथ खा सकते हो या ऐसे भी ये रोटी पराठा के साथ भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। Thank you, bye bye.